Hello and welcome to my channel. आज हमें देख रहे हैं Aquarius यानी कुम्भ राशि के लिए जनवरी 2023 में आप लोगों की लव लाइफ कैसे रहेगी, इसी को लेकर ये रीडिंग है। गर्ल्स बॉय सभी के लिए रीडिंग होगी। जो सिंगल है, मैरिड कपल्स है या आप अगर किसी रिलेशनशिप में है तो आप सभी के लिए यहाँ रीडिंग और मैसेजेस होंगे। यहाँ मैं कार्ड शफल करूंगी, आप चाहें तो कार्ड की शफलिंग को अवॉइड भी कर सकते हैं और डायरेक्ट Time Stamps पे जाकर रीडिंग को देख सकते हैं। टैरो डेक के साथ स्टार्ट करते हैं Aquarius आपके लिए। ये कार्ड्स आए हैं आपके लिए और काफ़ी कुछ मैसेजेस हैं। फर्स्ट अगर टैरो डेक के साथ स्टार्ट करें आपके लिए रीडिंग, तो यहाँ से कार्ड आया है क्वीन ऑफ कप्स का। तो आप में से कुछ लोग रिलेशनशिप में है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस के साथ, यानी कर्क, मीन और वृश्चिक आपके पार्टनर की राशियां हैं। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि ये बहुत क्रिएटिव है आपके पर्सन और बहुत इमोशनल अभी फील करते हुए दिख रहे हैं जनवरी के मंथ में, और आपको अपना लव ऑफर कर रहे हैं। बहुत प्यार, इमोशंस, गहरा डीप अटैचमेंट आपको लेकर उनके दिल में रहेगा जनवरी के मंथ में, ऐसा यहाँ दिख रहा है। और अगर आप एक सिंगल पर्सन हैं तो ऐसे किसी कह सकते हैं वाटर साइन के साथ आप जुड़ सकते हैं जिनका कह सकते हैं साइन कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस हो, कर्क, मीन और वृश्चिक राशि के हों और बहुत क्रिएटिव हो सकते हैं, टैलेंटेड हो सकते हैं, बहुत खूबसूरत हो सकते हैं ये पर्सन। उनके साथ आपका रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है या इनका मैरिज प्रपोजल भी आपसे आपके लिए आ सकता है। और किसी तरह से ये इस मंथ में आपसे कनेक्ट होंगे और किसी का लव प्रपोजल जो है वो डेफिनेटली आपके लिए आने वाला है, क्योंकि कब ऑफर हो रहा है आपको, तो किसी का डीप लव आपके लिए इस मंथ में दिख रहा है, ऐसा यहाँ एनर्जी है। और ये क्रिएटिव फील्ड से हो सकते हैं, यूट्यूबर, ब्लॉगर या singer, dancer, writer, painter, architecture हो सकते हैं। इस तरह से आप इन्हें जान सकते हैं। नेक्स्ट कार्ड आया है टू ऑफ वॉन्ड्स का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि ये रिवर्स में कार्ड आया है, तो कुछ लोग वाटर साइन के साथ कनेक्शन में है, वहीं कुछ लोग फायर साइन के साथ भी कनेक्शन में है, जैसा इस कार्ड से दिख रहा है। एरीज, लियो, सैजिटेरियस भी आपके पार्टनर हो सकते हैं कुछ लोगों के। मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि के आपके पार्टनर हैं। और शायद अभी तक आप लोगों के बीच में लॉन्ग डिस्टेंस था या थर्ड पार्टी थी, पर यहाँ ये रिवर्स कार्ड आया है तो ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर इस मंथ में फाइनल डिसीजन लेने वाले हैं। थर्ड पार्टी आपकी लाइफ से जाने वाली है और ये थर्ड पार्टी कोई पर्सन हो ज़रूरी नहीं है, उनकी फैमिली हो सकती है या उनका कोई स्ट्रगल हो सकता है, उस वजह से वो आपको पूरा कंसिडर नहीं कर पा रहे थे, आपकी तरफ ध्यान नहीं दे पा रहे थे, तो वो चीज़ आपके बीच में दूर होने वाली है, आपकी दूरियां जो है वो मिटने वाली है इस मंथ में, ऐसा कुछ वो करने वाले हैं। क्योंकि ये रिवर्स में आया है तो आप लोगों के बीच में जो फिजिकल डिस्टेंस था वो ख़त्म होगा, आप तक आएंगे आपके पार्टनर और आपको चुने इसके काफ़ी चांसेस हैं। और ये रिवर्स में आया है तो थर्ड पार्टी आपकी लाइफ से एंड उनका होने वाला है। और नेक्स्ट कार्ड पर यहाँ आया है द एम्परर का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि आपके जो पार्टनर है उनके फादर का बहुत इंटरफेयर है उनकी लाइफ में, या ये आपके फादर की एनर्जी भी हो सकती है जो बहुत स्ट्रॉन्ग डिटरमाइंड है और बहुत कंट्रोलिंग इनका नेचर है और ये चीज़ भी आपकी लव लाइफ को कहीं ना कहीं इफेक्टेड करते हुए दिख रही है। इस तरह की भी एनर्जीज यहाँ दिख रही है कुछ लोगों के लिए। और वहीं यहाँ से कार्ड आया है फाइव ऑफ वॉन्ड्स। तो एरीज, लियो, सैजिटेरियस हो सकते हैं आपके पार्टनर कुछ लोगों के। और यहाँ ऐसा दिख रहा है कि आपके पार्टनर अब किसी से डरने नहीं वाले, वो फाइट करने के लिए तैयार हैं आपके लिए और इस रिश्ते को बचाने के लिए वो सारी दुनिया से लड़ जाएंगे इस मंथ में। ऐसा कुछ उनके अंदर कह सकते हैं स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन आपको लेकर रहने वाला है और इसी तरह की उनकी एनर्जीज रहेगी। वो इस रिश्ते से गिव अप नहीं करने वाले, चाहे उन्हें कुछ भी सॉल्व करना पड़े, पर वो आपके लिए स्टैंड लेंगे। इस तरह की एनर्जीज उनकी रहेगी। नेक्स्ट कार्ड आया है आपके लिए द हेरोफेंट। बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है। कुछ लोग टॉरस के साथ रिलेशनशिप में है, यानी वृषभ राशि के भी आपके पार्टनर हो सकते हैं कुछ लोगों के। और ये टीचर लेक्चरर हो सकते हैं जिनका मैरिज प्रपोजल आए आपके लिए, या फिर इनसे आपकी फ्रेंडशिप भी हो सकती है। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि बहुत वाइज, बहुत इंटेलिजेंट और बहुत स्पिरिचुअल धार्मिक व्यक्ति हो सकते हैं और बहुत ऊंचे इनके नैतिक आदर्श हो सकते हैं। इस तरह से आप इन्हें जान सकते हैं। कुछ लोग ऑलरेडी इनके साथ कनेक्शन में हैं जो टीचर लेक्चरर हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, हीलर भी हो सकते हैं। और ये इस तरह का इन्फ्लुएंसर हैं जो काफ़ी लोग इनकी बातों को मानते हैं और बहुत कह सकते हैं ऊंचे नैतिक आदर्शों वाले व्यक्ति ये हो सकते हैं जिनसे आप जुड़ें। और यह वेडिंग कार्ड भी माना जाता है, एक ट्रेडिशनल वेडिंग आपकी फिक्स हो इस मंथ में, इसके भी यहाँ चांस बन रहे हैं आपके लिए। नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है द वर्ल्ड। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि सारी दुनिया के रास्ते आपके लिए खुलने वाले हैं। आप ऑनलाइन किसी से फ्रेंडशिप करें, इसके भी यहाँ चांस दिख रहे हैं। और कुछ लोग फॉरेन टूर पे भी जा सकते हैं, अगर आप सोच रहे थे कहीं जाने का तो वो चीज़ भी आपके लिए पॉसिबल होने वाली है, ऐसा भी यहाँ दिख रहा है। क्योंकि वर्ल्ड कार्ड ही बताता है कि आपकी ट्रैवलिंग होगी और ये आउट ऑफ कंट्री हो, इसके भी चांस दिख रहे हैं। नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है स्टॉर्म वार्निंग का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि कुछ तूफान आप लोगों के रिश्तों के बीच में से आकर गुजर गए, बहुत कुछ आपने फेस किया है जैसा यहाँ आप देख रहे हैं। कुछ लोगों का ब्रेकअप चल रहा है, कुछ लोग नो कॉन्टेक्ट में है, कुछ लोग अभी बहुत परेशानियों से गुजरे हैं। अगर आप एक सिंगल पर्सन भी हैं तो बहुत सारे जीवन में आपने चुनौतियां देखी है और सब कुछ तहस नहस आपने अपनी लाइफ में अभी अभी देखा है, ऐसा कुछ हुआ है आपके साथ। बहुत इमोशनली आप अभी लो फील कर रहे हैं कुछ लोग, ऐसा कुछ स्ट्रगल आपने अभी फेस किया है। पर यहाँ से आपके लिए कार्ड आया है द थिंकिंग वुमन का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप में से कुछ लोग ऐसे किसी समझदार और कह सकते हैं बहुत ही सिंसियर पर्सन से जुड़ सकते हैं जो आपके कॉलेज में, क्लासमेट या यूनिवर्सिटी में साथ पढ़ने वाले हो सकते हैं। यहाँ से भी यही एनर्जी है कि ये टीचर लेक्चरर हों, बहुत इंटेलिजेंट और हायर एजुकेशन करने वाले हो सकते हैं, यानी उनके पास बहुत अच्छी प्रोफेशनल डिग्रियां हो सकती है और कुछ लोगों की ये क्लासमेट हो सकते हैं जिनके साथ आपका रिलेशनशिप स्टार्ट हो और इसी तरह की एनर्जीज यहाँ दिख रही है। नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है कम्युनिटी का। तो आपके फ्रेंड्स जो है इस मंथ में आपको बहुत अपलिफ्टेड फील करवाने वाले हैं। फ्रेंड्स के साथ गेट टुगेदर इंजॉयमेंट के मौके आ सकते हैं और आप उनके साथ पार्टी फंक्शन एंजॉय करेंगे और काफ़ी हद तक आपकी लव लाइफ में आपकी फ्रेंड्स का बहुत पॉजिटिव रोल इस मंथ में रहेगा। नंबर सेवन भी आया है तो काफ़ी डिवाइनली गाइडेड और ब्लेस्ड रहेंगे आप इस मंथ में। नेक्स्ट कार्ड यहाँ से आया है the second chakra, archangel Ariel का कार्ड है। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि अभी तक आप लोगों के बीच में फिजिकल डिस्टेंस था तो वो खत्म होगा और सेकंड चक्रा आपका बैलेंस में आएगा। तो इंटीमेसी और कह सकते हैं आप लोगों के बीच में लव अटैचमेंट काफी बढ़ने वाला है, फिजिकल डिस्टेंस खत्म होगा और जितने भी स्ट्रगल्स थे उससे दूर आप निकलने वाले हैं, क्योंकि आर्कएंजल एरियल की ब्लेसिंग से आपके लिए एक कह सकते हैं स्ट्रॉन्ग बाउंड आप अपने पार्टनर के साथ फील कर पाएंगे। इस तरह की एनर्जीज है। नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है वॉकिंग अवे का। तो कुछ लोगों ने डेफिनेटली रिश्तों से मूव ऑन किया है, पास्ट को लेट गो करके आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं और अपनी एनर्जीज को आप हील करता हुआ अनुभव करना चाहते हैं और इसीलिए आप आगे बढ़ रहे हैं। पर यहाँ आप देख रहे हैं ये बैक में मुड़ के देख रहे हैं तो हो सकता है, और यहाँ से आप देख रहे हैं कि ये गेट भी ओपन हो रहा है तो हो सकता है आपके एक्स जो है वो आपकी लाइफ में फिर से बैक हो, उनकी तरफ से फिर से वो अपना रास्ता ओपन अप रखें आपके लिए, फिर से आपसे कनेक्ट कर सकते हैं, कनेक्ट हो सकते हैं। पर यहाँ आपकी डिटर्मिनेशन दिख रही है कि आप फिर से उस रिश्ते में नहीं जाना चाहते, इस तरह की आपकी एनर्जीज दिख रही है। चाहे उनकी तरफ से डोर ओपन है पर फिर भी आप देख जरूर रहे हैं पीछे, पर फिर भी आप इस रिश्ते को अब और नहीं चलाना चाहते और आगे बढ़ना चाहते हैं अपनी लाइफ में। इस तरह की एनर्जीज आपकी रह सकती है इस मंथ में। नेक्स्ट कार्ड आया है डिसिट का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है फ्रेंड्स आपके सामने कुछ लोग ऐसे हैं जो दोहरे हैं, यानी वो सामने तो प्रिटेंड करते हैं आपके फ्रेंड होना, पर एक्चुअल में आपकी फ्रेंड नहीं है वो, और बहुत जलन की भावना है, बहुत कह सकते हैं उनके अंदर बहुत आपको लेकर जेलसी, इनसिक्योरिटी है और वो चीज़ उनकी यहाँ दिख रही है, बहुत हिडन उनकी इस तरह की फीलिंग्स है, पर आपको यहाँ प्रोटेक्टेड रखा गया है। जैसा 25 नंबर है, टू प्लस फाइव सेवन होता है, तो आप गॉड की ब्लेसिंग्स और एंजल ब्लेसिंग से इन इस तरह के लोगों से बचे रहेंगे। पर फिर भी यहाँ आपको थोड़ा इन लोगों से सावधान रहने के लिए कहा जा रहा है जो दोहरी पर्सनैलिटी के हैं, सामने कुछ हैं पीछे से कुछ और हैं। तो ऐसे जलन की भावना वाले या जेलसफुल पीपल जो हैं उनसे दूर रहें आप और उनके सामने बहुत ज़्यादा शेयरिंग ना करें अपनी थॉट्स की। इस तरह की भी गाइडेंस आपको दी जा रही है।
वहीं आपके लिए कार्ड आया है यूनिकॉर्न्स की तरफ से सर्विस का कार्ड है। तो जिनका मैरिज प्रपोजल आपके लिए आए या जिनसे आपकी फ्रेंडशिप हो, वो मेडिकल फील्ड से हो सकते हैं, डॉक्टर हो सकते हैं, वो सेवाभावी व्यक्ति हो सकते हैं, बहुत केयरिंग नेचर इनका हो सकता है, इनके साथ आपका कनेक्शन बन सकता है इस मंथ में। और कुछ लोग ऑलरेडी कनेक्टेड हैं इनके साथ। नेक्स्ट कार्ड आया है फ्रीडम का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि काफ़ी टाइम से आप एक पैटर्न में जी रहे थे, काफ़ी चीज़ें थी आपकी लाइफ में, तो यहाँ यूनिकॉर्न आपके लिए एक मौका ला रहे हैं कि आप अपने पास्ट को लेट गो करें और नए तरीके से जीवन में शुरुआत करें। इसके भी आपको मौके मिलेंगे और आप बहुत फ्री फील करेंगे, फ्रीडम फील करेंगे अपनी लाइफ में इस मंथ में। नेक्स्ट कार्ड यहाँ से आया है आपके लिए बर्थ का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप में से कुछ मैरिड कपल्स जो है उनको बेबी बर्थ का गुड न्यूज़ सुनने को मिल सकता है और वहीं कुछ लोगों की वेडिंग भी फिक्स हो सकती है। तो आप अपने फ्यूचर पार्टनर से इस मंथ में मिलें या अपने लाइफ पार्टनर से इस मंथ में मिलें, उनसे आपकी वेडिंग फिक्स हो, इसके भी यहाँ चांस दिख रहे हैं। नेक्स्ट कार्ड यहाँ से आया है सीकिंग गुड का। तो हो सकता है कुछ लोग अभी बहुत डिप्रेशन से गुजर के आए हैं, बहुत सारी परेशानी अपने दुख आपने उठाए हो सकते हैं अभी पास्ट में, पर यहाँ यूनिकॉर्न्स आपको कह रहे हैं कि गॉड आपके साथ है, एंजल्स आपके साथ है, तो इस सिचुएशन में अपने आप को ना रखें और आगे बढ़ें। आपके लिए बहुत कुछ अच्छा होना लिखा है और उसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने आप को हीलिंग की तरफ लेकर जाएं, ऐसा आपको मैसेज दिया जा रहा है। वहीं हम देख रहे हैं कि जो पर्सन आपसे जुड़ सकते हैं उनके इनिशियल्स, ज़ोडिएक साइन क्या होंगे, आपके पार्टनर आपको क्या मैसेज देना चाहेंगे, ये भी हम देख रहे हैं। फर्स्ट अगर उनके इनिशियल्स अगर हम देखें तो ई नाम से हो सकता है उनका first name last name E और क्यू आया है, एफ आई और एन एल, ये उनके अल्फ़ाबेट्स हो सकते हैं जिनसे आपका कनेक्शन बने। कुछ लोग ऑलरेडी हैं इनके साथ कनेक्शन में। और राशि अगर हम देखें तो कुछ लोगों के पार्टनर जेमिनी हो सकते हैं, मिथुन राशि के, टॉरस हो सकते हैं, वृषभ राशि के, पाइसिस भी हो सकते हैं, मीन राशि के, और लीब्रा भी हो सकते हैं, यानी तुला राशि के भी आपके पार्टनर हो सकते हैं। और आपके पार्टनर आपको क्या मैसेज देना चाहेंगे इस मंथ में, ये भी हम देख रहे हैं। I still don't have all the answers, उनके पास सारे सवालों के अभी जवाब नहीं है जो आप उनसे पूछना चाहते हैं, ऐसा मैसेज है। और I need you in my life, वो अपने जीवन में आपको चाहते हैं। और I do not want to hurt you, वो आपका दिल नहीं दुखाना चाहते, ऐसा मैसेज है। एम आई डिजर्व यू, जी वो पूछ रहे हैं कि क्या वो आपको डिजर्व करते हैं। I know this is spiritual plan, उन्हें पता है कि ये एक स्पिरिचुअल जर्नी है, आप लोग ट्विन फ्लेम्स हो सकते हैं। तो आप लोगों के लिए ही मैसेजेस थे और यही रीडिंग थी। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. Have a happy month Aquarius.